अधर निया पुपेश भागया जी एमन सोरेन जी आतियन सिंग जी डॉक्टर रामेश्वर उराओं जी आलमगीर आलम जी सुबोगतान सहाय जी उमन सिंगार जी मैनुल हाग जी जे मेल के आज येडी के तमान नेता गर्ण, पार्टी के काईकरता, मेरी प्यारी बेहनों और भाईयों आप सबका इस सब्धा में बहुत बहुत स्वागत और बहुत बहुत भन्यवाद कि आप इसमी देश से मेरा इंतजार कर रहे हैं अजारों गादिवासियों और जारखंडियों के संधश और कुर्बानी से बना है आपका प्रदेश ये प्रदेश आपकी प्रचान है ये जमीन जंगल जल आपको मुफ्ट में नहीं मिले आपके इसकी लड़ाई रड़ी सालों से सदियों से आप इस लड़ाई को लड़ते चले आ रहे हैं ये नदियां ये ज़रने ये तालाव आपके हुआए ये जमीन आपकी है इसके अस्मी जावेदार आप हैं हमेशा आप शांती पूर्व करते हैं लेकिन जब बात अपनी मिट्टी और अपनी मा की हो तो आप कभी चुप नहीं रहे हैं ये आपको महान योधा सिद्धू और कानों ने सिखाया उनको मेरा नमन और आज उनकी इस पावंधर की पे खड़े हुए मैं आप सब को कहना चाहती हूँ कि ये चुनाओ ये चुनाओ आपकी मिट्टी और आपकी मा का चुनाओ है ये चुनाओ जारकंड के अप्तित्र का चुनाओ है आपकी आत्मा का चुनाओ है जब से भाजप्पा की सरकार आपके प्रदेश में आई तब से आपकी आत्मा पर हमला किया गया है आदिवासी रंग होते हैं लेकिन भाजप्पा की वजादारा इन हजारों रंग के प्रती अंधी है इन्हें हजारों रंग नहीं दिखते ये कुछ और चाहते हैं आपकी आदिवासी संस्कृती परबार करते हैं जो कानून आपकी संस्कृती को बचाने के लिए बनाए गए जिन कानूनों के लिए आपके लोग शहीद हुए जिन के लिए सिदू कानून लड़े उन कानूनों को तोरने के लिए उन कानूनों को हटाने के लिए भाज़पा ने पूरी कोशिश की संस्कृता पर जिन से आपकी जमीन और जंगल की रख्षा होती थी उन्हें हटाने की कोशिश की उन्होंने अगर आपके आदाज दरी उठाई होती अगर आप आगे नहीं बढ़ते तो आज बर कानून बटा के रखते हैं ये संधर्ष आपका रहा इसी संधर्ष में आपके जमीन जंगल के संधर्ष में इम्रागांडी जी हमेशा आपके साथ रही उन्होंने आजीवन काम किया कि जल जंगल जमीन आपके लिए भचे रहे उन पर आपका अधिकार बना रहे लेकि भाज़प्पा की सब्कार आज भी आपकी जमीन चीम के अमीरों के लिए अपने गोस्तों के लिए लेंड बैंक बना रही है जब आप पर अट्याचार होगा है तो कुछ नहीं कहते उत्तर प्रदेश में सुन भद्र जिले में आपके आदिवासी भाई दहन रते हैं वहाँ पर निर्मन हट्या की गई बहुत लोगों को मारा गया इसी तरह से जमीन लेने के प्रयास में उत्तर प्रदेश की भाजप्पा सरकार एक लवज नहीं बोली कोई आगे नहीं बढ़ा जब मैं जाना चाहिए उनसे मिलने के लिए मुझे रोपा मुझे 24 गंटों के लिए एक किले में बंद कर दिया लेकिन मैं पीछे नहीं हटी जब तक मैं उन परिवारों उन पीडितों से मिली नहीं तब तक मैं पीछे नहीं हटी ये मैंने इंडिया गंदी जी से सिखा आपके लिए संभर्ष करना कॉंग्रेस की आत्मा में है कॉंग्रेस के कड़ कड़ में है आपकी संस्ट्रिफी को बचाए रखना कॉंग्रेस के कड़ कड़ में है जार खन पे लगबस देश का आधा कोईला लोहा, अफरक, अलुमिनियूम और तरे तरे के खनेज पदार्थ है लेकिन आज भी यहाँ गरीबी फैरे गुई है भूग से छोटी छोटी बच्चियां मर रही है मर्के दम तक भाग भाग कहते हुए दम तोड रही है और भाजपा सरकार आज के लिए कुछ नहीं कर रही है इनकी मौत पर भी उनको भी जुपलाना चाह रही है सच्चाई यह है परिवारों का राशन का ग्रज किया है कॉंग्रेस सरकार में आपको 35 किलो राशन मिलता था आज आपको 5 किलो मिल रहा है भाजपा सरकार प्रचार में सूपर हीरो है काम में सूपर जीवा है इनकी दुरास्तरना काम सरकार से पूछना चाहती हूँ पाच साल में इनोंने युगा को भूजगार दिया पाच साल में युगाओं का पलाय नोका पाच साल में कोई उद्योग लगवाया पाक साल में कितने कोलेज खुले, पाक साल में कितनी जरीवी पिखाई, पाक साल में महिलाओं की सुरक्षा की की ने की, पाक साल पार शिक्षक को सम्मान दिया की नहीं दिया, आशा नकन्तipl. कि नहीं दिया जो कानून आपकी संस्क्रिती को बचाने के लिए बनाए गए जिन कानूनों के लिए आपके लोग शहीद हुए जिनके लिए सिर्दूर कानून लड़े उन कानूनों को तोरने के लिए उन कानूनों को खटाने के लिए भाजपा ने पूरी कोशिश की जिनसे आपकी जमीन और जंगल की रख्षा होती थी उन्हें उन्हें खटाने की कोशिश की इन्होंने अगर आप के आगाज नहीं उठाए होती, अगर आप आगे नहीं बढ़ते, तो आज बर कानून अटाके रहते हैं, ये संधर्ष आपका रहा, इसी संधर्ष में आपकी जमीन जंगल के संधर्ष में इंडरा गांडी जी हमेशा आपके साथ रही, उन्होंने आजीवन काम किय कि जल गल गल जमीन, चत्तिसगार में कॉंग्रेस ने OBC के लिए 27 प्रतिशा कारक्षण दिया, यहां की सरकार ने कितना दिया, उचियें से, यहां के क्रशर बंद हुए, कोईना ख़दान बंद हुए, वीजेपी सरकार ने कितना दिया, आज पाखोर में चार्ष में आपक आज, सोच लीजिए, पेट्रल, डीजल, दाल, आटा, फोल कगाटा, सब महंगा आ गया है, इनके सासन में इन्होंने एक भी चीज नहीं छोड़ी, इनका फॉर्मिला यह है, कि गड़ीबों से पैसा छीनो, और अमीरों को पैसा दे दो, मंदेगा का कारिव बंद किया है, मंदी से आके का टाने बंद हुए, कांखंदा हख़र हुआ, मजदूरी कम हुए, आक कांदनी कम हुए, बच्चों के 4,015 बंद किये, कर्चारियों पर हुदा किया, जितने भी पैरा कर्चारिय हैं, सब को नकारा गया, जब नोने अप्तिता गया अंगर भाड़ी को भी ऐसा ही किया राष्ट स्तर पर इन्हों ने समान सरकारी कंपनियों बंग की और जो बंग जबेच डाली और जो भावी तक बेची नहीं है उनको भी बेचने की इनकी पूरी योजना है रेलवे बेचने बेचना चाहते हैं आज देश की ये स्कुती है कि देश के कोने कोने में महिनाओं के साथ अठ्याचार हो रहा है उत्तर से देश में भाजप्ता के गी विधायत ने एक महिना का बनातकार किया इनकी सरकार कुछ नहीं बोली बड़कि उस विधायत की इनोंने कूरी रक्षा की जब तक जनता से अबाज नहीं रुखी ति हम ये बर्दाश नहीं करेंगे तब तक ये रुखे मही रक्षा करते रहे यहां हाली जारखंड में एक ऐसे उमी द्वार हैं जिन पर यही आरोफ लगे हैं और मोदी जी उनके मंच पर खड़े होकर उनके पक्ष में प्रचार कर रही है जारखंड की लेटियां अपनी आखों से देखो आज ये देश की सच्चाई है ये जारखंड की सच्चाई है मगर मोदी जी इस पर नहीं बोलते क्योंकि मोदी जी इस देश की सच्चाईयों पे नहीं बोलते हैं तो बहाने बादी करते हैं जैसे पेल होने वादा बच्चा पाक्षाना में बहाने बाता है उसी तरह इसे मोदी जी भी बहाने बाता है मोदी सरकार रोज़गार गिर्वाने में पेल हुई बहाना कॉंग्रेस पार्टी अच्वेवस्ता को मस्भूच बनाने में फेल हुई बहाना कॉंग्रेस पार्टी किसान को सक्षन बनाने में फेल हुई बहाना कॉंग्रेस पार्टी छात्रों की आवाज सुनने में सरकार फेल हुई बहाना कॉंग्रेस पार्टी महिलाओं तो सुलक्षित लखनी में इसादकार कहले हुए। महें गाल को रोकने में इस सकार्थ भखन, महना कॉंग्रेस पार्टी छोटे दुगालदाहत की लक्षा में फिल। सब को भोजर सब को पानी देने में फिल और वरी वहने बार बार बवराए गए सचाई ये है कि उन्होंने आप को पाथ सालों में कुछ नहीं दिया सचाई ये है कि जिम्मेदारी सिर्फ भाजपा सिर्फ सरकार की है और प्रदान मंद्री की है यह जिम्मेंदारी है अपने आप ले इन्होंने आपको सिर्फ फोक ले भाशन और जूट पर उसके दिये हैं तो हर तरह से यह फेल प्रदान मंद्री सिर्फ फूट डाल में चाहते हैं जब अर्ठी अरस्ता की बात इस चर्चा हुई कि अर्ठ पर अस्ता एक्डम बुद्द्र हो गई है ठख हो रही है तब फिर से इन्होंने बात लेकाता हम सुनू किया नए नए कानून लाएं असां में सोना सो क्रों रुपे लगाकर इन्होंने एनर्सी चराया पता चला लाखो भार दियों से इनर्सी की लिस्ट में नहीं है एनर्सी आसां से फेर हो गया इन्होंने फिर सिया निकाला नागरिक कानून की निकाला असां के लोग सबकों पर उच्रे उनके गोलियां पर साई गई असां जल रहा है दिल्ली में छात्रों ने अवाज उखाई तो पुरीस ने लाथी गोली मारी लड़्कियों के साथ बद सनूठी की पूरे देश में छात्रार सबक पे आ चुका है लेकिन फेल्ट रधान मंत्री के पास कोई जवाब नहीं है तो फोकी चुनाती देने के लिए यहां आपके प्रदेश में वो मंच पर खड़े हुए और फोकी चुनाती भी उनोंने यही से आपके प्रदेश में खड़े होकर मैं छारकर्ण की जंता के तरफ से आपकी तरफ से रधान मंत्री को चुणोती देना चाहती हूँ मौदी जी संथाल पर्गना खानून के बारे में बोलिये जारकन में भूख से मौदों पर बोलिए जारकन में बेरोर्डारी पर बोलिए महिलाँ के बहातार पर बोलिए चौपक यापार पर बोलिए रच्टाप्यार पर बोलिए भाया भोजार पर बोलिए आप किसके प्रधान मंत्री हैं? आप जोड के प्रधान मंत्री हैं मुदी जी या आप सोड के प्रधान मंत्री हैं इस पर बोलिए इस देश के प्रधान मंत्री हैं वटवारे के प्रधान मंत्री हैं इस पर बोलिए इस सवार का आपके पर जड़ा दिनी है आप सब यहां मौजूद है जब मेरा आई तो आप यहां से कुर्सियां हटा रहे थे क्योंकि जगे नहीं थी जिस तरह आप लेगान से कुर्सियां हटा रहे हैं उस तरह आप इनकी सर्कार को कुर्सी से हटा रहे प्यादिया यह सब्कार में आप क्यों एक ऐसी संकार बनाएंगे जो आपके हिप में काम करें जो आपके पक्स में काम करें जो आपको रोजगार दें जो छातरों की बात सुनें जो महिनाओं को सुरक्षित रखें जो किसानों के कर्ज माफ करें जो आपके छोटे छोटों योगों को मजबूत बनाएं जो आपके अधिकारों को आपकी संस्क्रिती को मजबूत रखे उनकी सुरक्षा करें मैं आज आप सबसे कहना चाहती हूँ फुनाव का आफ्ली दिन है जहां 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 करने आप गोट डालने जा रहे हैं सोच समझके अपना गोट दीए हमारे गटवंडन को जिताएए क्योंकि हमारे खेंगे हम आपके लिए काम करेंगे अप सबसे को बहुत बहुत भनिवाद जह हिंग